हेलो दोस्तों दोस्तों आज मैं आपके लिए लेके आ गया हूँ एक बहुत ज़बरदस्त Electric Truck का रिव्यू वीडियो। तो दोस्तों इस वीडियो को अंत तक देखिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। कोई भी यूट्यूबर आपको पहली बार इंडिया में किसी Electric Truck के बारे में बताने वाला है। तो दोस्तों इस ट्रक का नाम है BYD CLASS 6F CAB & CHASSIS। ये जो, जो कंपनी है B I D, BYD build your dream करके एक कंपनी है, जो कि ओरिजिनली चाइनीज कंपनी है। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा इस ट्रक के GVW यानी कि ग्रॉस व्हीकल वेट के बारे में। दोस्तों इस ट्रक का जो ग्रॉस व्हीकल वेट है ये लगभग 13 टन रहने वाला है। अगर बात की जाए इस ट्रक के नेक्स्ट फीचर के बारे में तो मैं आपको बताऊंगा इसके मैक्सिमम पावर के बारे में। तो दोस्तों इस ट्रक में आपको जैसे कि पता है ये एक Electric Truck है, तो इसमें आपको बैटरी और मोटर लगी हुई मिलेगी। इस ट्रक में आपको 390 किलोवाट या 523 हॉर्स पावर की पावर देखने को मिलेगी, जो कि बहुत ज़्यादा ताकतवर एक इंजन इस गाड़ी में लगा हुआ है, इंजन यानी कि मोटर। दोस्तों अगर बात करें नेक्स्ट फीचर के बारे में तो बात करेंगे इस ट्रक के टॉर्क के बारे में। तो यहाँ पर आपको 2324.9 F T L B S का टॉर्क यहाँ पर देखने को मिलेगा। अगर बात करें इस ट्रक के नेक्स्ट फीचर के बारे में तो यहाँ पर इसके व्हील बेस को देखूँ तो यहाँ पर आपको 20 फीट का व्हील बेस इस ट्रक में देखने को मिलेगा। दोस्तों अब मैं आपको बताता हूँ इस ट्रक के बैटरी कैपेसिटी के बारे में, यानी कि इसकी जो बैटरी की कैपेसिटी है वो कितनी है। तो दोस्तों यहाँ पर इस ट्रक में आपको 281 के डब्ल्यू एच की कैपेसिटी वाली बैटरी देखने को मिलेगी। यहाँ पर आपको फॉस्फेट आयन वाली बैटरी देखने को मिलेगी, जो कि आज तक की सबसे सिक्योर और सबसे फास्ट चार्जिंग और सबसे लंबी, अ, जो डिस्टेंस देने वाली बैटरी है, यही टेक्नोलॉजी है। ये टेक्नोलॉजी सिर्फ एक BYD जो कंपनी है उसके पास अवेलेबल है। दोस्तों अब हम बात करेंगे इस ट्रक के बैटरी के बारे में। मैंने आपको बता दिया, मैंने आपको बताया था कि जैसे, अ, dry iron phosphate battery system इसमें यूज किया गया, जो कि सबसे बेस्ट बैटरी है। इसका साइज़ भी बहुत छोटा होता है और साथ-साथ इसमें जो सेल्स की जो यूज होता है इस बैटरी में सबसे ज़्यादा प्लेस सेल्स के लिए यूज होता है। अमूमन जो बैटरी रहती है उसमें 40% यूज हो पाता है। इस, ये जो ट्रक है BYD कंपनी का, इसमें 60% तक एरिया सेल्स के लिए यूज हो जाता है बैटरी का। तो यहाँ पर आपको बहुत शानदार बैटरी देखने को मिलेगी। दोस्तों अगर बात करें इस ट्रक के चार्जिंग यानी कि पावर के बारे में तो यहाँ पर आपको D C एक सौ बीस kilowatt C C S one का चार्जिंग यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। अगर बात की जाए इस ट्रक के चार्जिंग टाइम की कि कितने घंटे में आपका बैटरी इसका चार्ज हो जाएगा तो यहाँ पर आपको तीन आवर से जो हमारा डीसी डायरेक्ट करंट रहता है उसमें लगभग तीन से चार घंटे में ये आपको पूरी चार्ज हो जाएगी, जो कि बहुत फास्ट चार्ज होने वाली बैटरी है। अगर बात करूँ इसकी टॉप स्पीड की तो यहाँ पर आपको इस ट्रक में 70 एमपीएच या 112 किलोमीटर पर आवर की टॉप स्पीड देखने को मिलेगी, जो कि बहुत ज़्यादा स्पीड है। दोस्तों अगर बात करें इस Electric Truck के मैक्सिमम ग्रेडेबिलिटी यानी कि चढ़ाई चढ़ने की क्षमता के बारे में तो यहाँ पर आपको 25 परसेंट की ग्रेडेबिलिटी देखने को मिलेगी, जो कि आपको पहाड़ों में चढ़ने में बहुत मददगार साबित होती है। ये ट्रक पहाड़ों में बहुत ईजीली जा सकता है। अगर बात की जाए इस ट्रक के नेक्स्ट फीचर के बारे में तो आपको इसके व्हील रिम के साइज़ के बारे में बता दूं तो यहाँ पर आपको 19.5 पॉइंट फाइव इंटू सेवन पॉइंट फाइव के व्हील रिम्स यहाँ पर देखने को मिलेंगे। दोस्तों अब बात करते हैं इस ट्रक के टायर्स के बारे में, तो यहाँ पर आपको 245 बाई सेवेंटी आर 19.5 के टायर्स BYD कंपनी के द्वारा लगा के दिए जाते हैं। इसमें आपको फ्रंट में दो टायर्स, रियर में यहाँ पर चार टायर्स और एक स्पेयर टायर BYD कंपनी के द्वारा दिया जाता है। दोस्तों अब हम बात करेंगे इस ट्रक के ब्रेक सिस्टम के बारे में, तो इसमें आपको यहाँ पर फ्रंट में डिस्क ब्रेक्स देखने को मिलेंगे और रियर में आपको यहाँ पर डिस्क ब्रेक्स देखने को मिलेंगे, जो कि एयर से कंट्रोल होने वाले ब्रेक्स रहते हैं। दोस्तों इसमें फ़ायदा क्या है, जो डिस्क ब्रेक्स हैं इनकी इफ़िशियंसी बहुत ज़्यादा रहती है, या आपके जो ब्रेक लगने की एक्यूरेसी होती है इसमें बहुत ज़्यादा और बहुत एक्यूरेटली लगते हैं। और दूसरा क्या है कि एयर ब्रेक्स हैं तो आपका मेंटेनेंस बहुत ज़्यादा ईजी रह जाता है, कॉस्ट भी आपकी कम रहती है। दोस्तों अब बात करेंगे इस Electric Truck के सस्पेंशन के बारे में, तो यहाँ पर आपको फ्रंट में लीफ स्प्रिंग सस्पेंशन लगा के दिया जाता है और रियर में यहाँ पर आपको एयर सस्पेंशन दिया जाता है। तो यहाँ पर आपको एक चेंज देखने को मिल रहा है, जो हमारे जो नॉर्मल ट्रक्स रहते हैं डीजल इंजन या पेट्रोल इंजन वाले, उसमें आपको दोनों तरफ लीफ स्प्रिंग सस्पेंशन देखने को मिलता है। यहाँ पर ये जो BYD कंपनी है इसने यहाँ पर रियर में एयर सस्पेंशन दे रखा है, जो कि एक मेरे हिसाब से बहुत बेस्ट ऑप्शन है। अगर बात की जाए इस ट्रक के बैटरी की रेंज के बारे में, यानी कि एक बार चार्ज होने में ये कितने किलोमीटर चलती है, तो ये बैटरी लगभग एक बार चार्ज होने में 400 से 600 किलोमीटर लगभग चले जाती है, जो कि बहुत अच्छी खासी डिस्टेंस है। इसको आप लंबी डिस्टेंस में भी बहुत ईजीली चला सकते हैं, तो ये बहुत अच्छा एक ऑप्शन है।
इसमें क्या है कि आपको बहुत बेनिफिट मिलता है। अगर बात की जाए इसके प्राइस के बारे में तो दोस्तों मेरे हिसाब से मैंने जितना इसमें रिसर्च किया और इंटरनेट में जो रिसर्च करके मुझे मिला तो इसका प्राइस लगभग 64.83 लाख के करीब यहाँ पर इंडिया में रह सकता है। दोस्तों अभी तक ये ट्रक इंडिया में आया नहीं है, अभी ये ट्रक यूएसए और कुछ अन्य देशों में ये ट्रक्स चल रहे हैं। हम जल्दी आशा कर रहे हैं कि BYD जो कंपनी है इसकी बसेज ऑलरेडी इंडिया में चलने लग गई हैं, तो ये कंपनी जल्दी ट्रक्स भी इंडिया में लेके आएगी, जो कि एक बहुत बड़ा चेंज होगा, क्योंकि अभी डीजल और पेट्रोल के प्राइस बढ़ गए हैं, सीएनजी की प्राइस भी बढ़ने लग गए हैं और पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है। तो इलेक्ट्रिक जो ट्रक्स हैं ये बहुत बेस्ट ऑप्शन हैं, इसमें हमारा जो कॉस्ट रहेगा, ऑपरेटिंग कॉस्ट बहुत कम रहेगा और जो बाकी एडवांटेज हैं वो भी रहेंगे, जैसे पॉल्यूशन का एडवांटेज रहेगा, इसमें पॉल्यूशन नहीं होगा और क्या कहते हैं ऑपरेटिंग कॉस्ट भी कम हो जाएगा, तो एक ये बेस्ट ऑप्शन है। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए और वीडियो को देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको ऐसे ही किसी अन्य टॉपिक पर वीडियो चाहिए तो वो भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं।